हलो दोस्तों जै मातादी बेलकम बैक टू माई चैनल और हम दिन बर से आपके लिए ब्लॉक नहीं लेके आपाए हैं उसके लिए सौरी गाईज क्योंकि सुबह से कल से टेंचन चल रही थी हमारे दिमाग में और वो क्या टेंचन है मैं इस ब्लॉक में आपको बताऊंगी गा और क्या टेंचन है मैं आपको बताती हूँ उधर से निकालने एक बार हलो गाईज यह मैं हीटर लेके आई थी जैसा कि मैंने आपको ब्लॉक में बताया था कि हमारा हीटर भी खराब हो चुका है मैं बर्थड़े डे वाले दिन और हीटर भी हमारा खराब आ चुका है इसम आप देख रहे हैं और हम इसको चेंज कराने गये थे पर गाई शौप ही बंद है तो थोड़ा मैंड सेड हो गया मेरा क्योंकि सर्दी तेश पढ़ रही है कडाके की पढ़ रही है तो उसमें हीटर होना बहुत जरूरी है जहां बहुत ते स्थन पढ़ रही है पर नेवर म माइंड कोई बात नहीं है हम सिगडी से काम चला रहे हैं मैं किरन से आपको मिला देती हूँ है हलो गाईज यह मेरी चार-चार बेटियां है जैसा कि आप देख रहे हैं यह सबसे स्मॉल बेटी है मेरी आपका नाम क्या है और आगे क्या लगाते हो आप आगे सरनेम क्या लगाते हो मांसी के आगे शर्मा हलो गाईज अभी छोटी बच्ची है इसलिए नेवर माइंड मत करना जितना स्कॉयर उतना इसने बता दिया और यह उससे बड़ी है आपका नाम क्या है और आगे क्या सरनेम लगाते हो आप शर्मा तो मैंने इंट्रोडेक्शन करवा दिया है और यह तो किरन बैठी है जैसा कि आप देख रहे हैं और आप लोग सोसते होंगे हम आदे दिन यहां आदे दिन घर पे क्यों रहते हैं और यह सबसे बड़ी वाली है मेरे भाई की लड़की इसका नाम जीवी का है और अभी स्टडी कर रहे है गाईस तो मैं इनको ज्यादा डिस्टॉप नहीं करूंगी मैंने सोचा क्यों न थोड़ा सा ब्लॉग बना लिया जाए और मानसी आपको डांस करके दिखाएगी मानसी डांस करके दिखा दो अपनी यूटूब फैमली को गाना चलों थारी आख्या को यूका जड़ मन करे से कोई घायल मन थारी पल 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 आद थारी तड़ पावे से चलो हम यहां से चलते हैं गाईज और जैसा कि आप देख रहे हैं खाना बन रहा है प्राठे बन रहे हैं और साथ में अलू प्याच की सबजी है और गाईज यह हीटर मेरे को पड़ा है 400 रूपीज का ठेक है तो वैसे तो यह 300 रूपीज का था और डॉलर कंपनी का है पर इसकी गैरंटी कुछ भी नहीं है गाईज बस हाँ यह है आप इसको सही से चलाओगे तो लंबे टाइम तक यह चल जाएगा पर इसको हम चेंज कराएंगे और वो पंकी वाला हीटर आता है न वो हम लेके आएंगे तो अभी हम गए थे बता दू गाईज को हम जाके आये थे और शौपी बन दे अब इनका माइंड नहीं है जब यह टीवी देख रहे हैं जैसा कि आप देख रहे हैं मोदी जी के उपड़ जो हमला हुआ था उस पे चर्चा चल रही है तो अब इनका माइंड नहीं है तो मैं इनको ज़्यादा डिस्टप नहीं करूँगी और हम बापा सिधर ही चलते हैं आप कौन-कौन सी स्टुड़ी कर रहे हो चलो मैथ के अंदर आप न वो क्या बूलते है पहाड़े सुनाओ मेरको पहाड़े दो का पहाड़ा सुनाओ पहले यह सुनाएगी फिर आप अब आप फोर्द का सुनाओ हलो गाइज मैं आपसे मतलब आप लोगों को यह बोलना चाहती हूँ कि फिर बापस से गाइडलाइन्स आ चुकी है और बच्चों की स्टुले बंद हो चुकी है और जो स्टुडी चल रही थी वो भी क्लोज हो चुकी है तो फिर से बच्चों की पढ़ाई पर बहुत बड़ा असर पड़ेगा आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं कोरोना गाइडलाइन्स है उसके आगे किसी के नहीं चलती है गाइस तो आप मैं यह कहना चाहूंगे बच्चों के उपर आप घर पे भी ध्यान दीजिए और ऑनलाइन पड़ाई करवाईए तो जिससे बच्चों का बविश्य खराब नहीं झाल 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 झाल